दोस्तों, दीपिका कक्कड़ शोएब इब्राहिम पेरेंट्स बन गए हैं। एक्ट्रेस ने इक्कीस जून की सुबह बेटे को जन्म दिया, मगर प्रीमेच्योर होने की वजह से एनआईसीयू में रखा गया था। हालांकि आठ जुलाई की रात एक्टर ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जानकारी दी थी कि उसे वहां से बाहर कर दिया गया। उसमें काफ़ी इंप्रूवमेंट्स देखी गई है और अब फैंस के लिए एक और गुड न्यूज़ है, वो ये कि दीपिका को डिस्चार्ज कर दिया है। वह बेबी को लेकर दस जुलाई को अपने घर जा रही है। दीपिका कक्कड़ का साल दो हज़ार बाईस में मिसकैरेज भी हुआ था, इस वजह से उन्होंने दूसरी प्रेगनेंसी खबर फैंस को कुछ महीने बीतने के बाद ही बताई। सभी फैंस इंतजार कर रहे थे कि नन्हा मेहमान कब आएगा। बीस जून को शोएब इब्राहिम का बर्थडे सेलिब्रेट करके जब सब घर लौटे तो रात के तीन बजे करीब दीपिका का वाटर बैग फट गया। फौरन उन्हें अस्पताल ले जाया गया और सातवें महीने में उन्होंने बेटे को जन्म दिया। हालांकि बच्चे की स्थिति सही नहीं थी, इसलिए वो डॉक्टर्स की निगरानी में था। हालांकि डिलीवरी के चार से पाँच दिन बाद एक्ट्रेस को छुट्टी मिल गई थी, लेकिन वो बेबी की वजह से घर नहीं गई थी। अब पेपराजी अकाउंट से एक वीडियो सामने, इसमें दीपिका कक्कड़ और शोएब इब्राहिम बेटे छोटू के साथ नजर आ रही हैं। एक्टर ने अपने लाडले को गोद में उठा रखा है, दोनों अस्पताल के बाहर नजर आए। इस दौरान जब पेप्स उन्हें कैमरे की तरफ देखने के लिए जोर से बोलते, कपल उन सभी से शोर न मचाने की रिक्वेस्ट कहते हैं कहते हैं कि वो लोग धीरे से बोले। हालांकि उनके इस जेस्चर पर लोग बिफर गए। उन्होंने कहा कि अगर ऐसा ही था तो वो बच्चे को भीड़ में लेकर ही क्यों आए। वहीं कुछ ने कपल की तारीफ की और उन पर प्यार भी लुटाया।